Welcome students आपकी अपनी चैनल Gyaan Tv में। जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज हम अपनी चैनल पे एक नया टॉपिक लेके आए हैं जो कि engineering mechanics में आता है। तो engineering mechanics स्टार्ट करने से पहले हमें टाइप्स ऑफ फोर्स सिस्टम समझना होगा ताकि हम आगे आने वाले वीडियोस में अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाए हर एक टॉपिक को। तो टाइप्स ऑफ फोर्स सिस्टम में हमें पढ़ने हैं बहुत सारे टाइप्स ऑफ फोर्सेस क्या होते हैं, उनकी क्या प्रॉपर्टीज़ होती है, वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि हमने बेसिक मैथमेटिक्स स्टार्ट किया था, ये उन स्टूडेंट्स के लिए हैं जो कि उनसे थोड़ा लेवल में ऊपर हो। जैसे कि आपको हमारे चैनल का पता है, हमने इसमें डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है कि आपको हर एक टॉपिक के रिलेटेड हर एक बेसिक्स जो होगा, कोई भी सब्जेक्ट होगा, मैक्सिमम सब्जेक्ट के रिलेटेड आपको लेक्चर्स मिलेंगे। तो जिसके लिए ये फ़ायदेमंद होगा वो ये देखेगा और जानेगा कि फोर्स सिस्टम क्या होता है, किस प्रकार के होते हैं और क्या क्या इनकी प्रॉपर्टीज़ होती है। तो हम स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं टाइप्स ऑफ फोर्स सिस्टम में हम पहले डिस्कस करते हैं कोप्लेनर फोर्सेस, नॉन कोप्लेनर और कॉन्करेंट और कोलिनियर। जैसे कि हमने अभी देखा कोप्लेनर फोर्स जो है तो वो क्या होता है, तो जो कोप्लेनर फोर्सेस होते हैं वो सिस्टम ऑफ फोर्स होता है जो हमेशा एक ही प्लेन में लाई करते हैं वो फोर्सेस, उनको हम कहते हैं कोप्लेनर फोर्सेस, जो कि किसी एक प्लेन में different types of forces lie करे। जैसे कि हम यहाँ पे एक एग्जांपल लेते हैं, हम एक फिगर से समझते हैं। हम एक प्लेन यहाँ पे ड्रॉ करते हैं, मानो एक दीवार जैसा, क्योंकि एक दीवार एक प्लेन रिप्रेजेंट करेगा। हमारे पास सिंगल प्लेन है यहाँ पे और <clears throat> इसके अंदर जो है हम बहुत से फोर्स शो करेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं फोर्स वन, फोर्स टू, तो एफ थ्री भी हम यहाँ पे शो करेंगे। जैसा कि आप स्टूडेंट्स देख पा रहे हो कि जो सारे फोर्सेस हैं ये यहाँ पे एक ही प्लेन में लाई कर रहे हैं, एक ही प्लेन के अंदर हैं। तो इस वजह से हम इन फोर्सेस को कोप्लेनर फोर्सेस बोलेंगे, क्योंकि ये सारे फोर्सेस एक सिंगल प्लेन के अंदर लाई कर रहे हैं, रिप्रेजेंट हो रहे हैं। तो आई होप स्टूडेंट्स कि आपको ये समझ आ रहा होगा कि कोप्लेनर फोर्सेस क्या होते हैं। तो उन्हीं को हम बोलते हैं कोप्लेनर फोर्सेस, जो कि टाइप्स ऑफ फोर्सेस सिस्टम में एक टाइप होता है।
तो जब हम इन फोर सिस्टम्स को समझेंगे तो आगे जाके हमारे जो वीडियोस होंगे उनमें और लेवल हम आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाएंगे जो मैकेनिक्स के रिलेटेड हो। तो इसी तरीके से हम अभी जो नॉन कोप्लानर फोर्स करते हैं वो डिस्कस करते हैं। हम फिगर के ज़रिए इसको आपको दिखाना चाहेंगे। जैसे कि हमने कोप्लानर फोर्सेस को एक सिंगल प्लेन में ड्रॉ किया, बहुत सारे फोर्सेस शो की कि वो लाई कर रहे हैं एक ही प्लेन के अंदर। इसी तरीके से हम अब non concurrent non sorry non coplanar forces को डिस्कस करेंगे। ओबियसली जो नॉन कोप्लानर फोर्सेस होंगे वो उसके अपोजिट होंगे कोप्लानर के, कि वो एक से ज़्यादा प्लान्स में लाई करेंगे। वो दो प्लान भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं। तो उन फोर्सेस को हम नॉन कोप्लानर फोर्सेस बोलेंगे। तो यहाँ पे हम आपको ये भी फिगर के थ्रू आपको अंडरस्टैंड करवाएंगे कि नॉन कोप्लानर फोर्सेस क्या होते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, हम यहाँ पे एक क्यूब यहाँ पे हम ड्रॉ करेंगे आपको दिखाने के लिए, जिसके अंदर आपको आ, कितने आपको फेसेस मिलेंगे, वो हर एक फेस उसका रिप्रेजेंट करेगा हर एक प्लान। जैसे कि आप देख रहे हैं क्यूब के अंदर आप मानो कोई दीवार है, वो क्यूबिकली बनाई एक कमरा हम मानते हैं, उसके अंदर हर एक दीवार उसका हर एक प्लान शो करेगी। क्योंकि यहाँ पे अभी बहुत सारे प्लान्स हैं हमें मिल रहे हैं, तो हर एक प्लान में अलग अलग फोर्सेस होंगे। तो हम सिंपली इन फोर्सेस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं डिफरेंट प्लान्स पे, तो वो फोर्सेस कहलाएंगे non coplanar forces. I hope students आपको ये अच्छे से अंडरस्टैंड हो रहा होगा अभी। जैसा कि आप फिगर में देख रहे हैं, हमने एफ वन प्लान वन में शो किया, एफ टू हमने प्लान थ्री में शो किया, इसी तरीके से एफ थ्री एफ फोर में भी हमने प्लान फोर में शो किया। तो इस तरीके से जो <clears throat> simply हम समझेंगे कि एक से ज़्यादा प्लान्स में जो फोर्स लाई करेंगे उनको हम नॉन कोप्लानर फोर्सेस कह सकते हैं। तो अभी हम कॉन्करेंट फोर्सेस को डिस्कस करने वाले हैं। तो जो कॉन्करेंट फोर्सेस होते हैं उनको हम सिंपली ये बोल सकते हैं कि जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ फोर्सेस हैं वो एक सिंगल पॉइंट पे इंटरसेक्ट हो रहे हैं, सभी के सभी फोर्सेस, चाहे वो इनवर्ड फोर्सेस हो या आउटवर्ड, वो मैटर नहीं करता है, बट सारे फोर्सेस जो हैं वो एक कॉन्करेंट पॉइंट पे मीट करेंगे और एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे। तो उन्हीं फोर्सेस को हम बताएंगे कॉन्करेंट फोर्सेस। जैसा कि आप फिगर में देख रहे हैं, यहाँ पे हमने एक्स एक्सिस पे एक लाइन ड्रॉ की और वहाँ पे हमने एक पॉइंट लिया ओ, तो वहाँ से हमने वो फोर्सेस दिखाए जो सब मीट कर रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं एक पर्टिकुलर पॉइंट ओ पे।
तो वही फोर्सेस हमें, उन्हीं फोर्सेस को हम कॉन्करेंट फोर्सेस बोलेंगे। तो इसमें जो है एक पॉइंट हमें याद रखना हो, ज़रूरी नहीं है कि जो कॉन्करेंट फोर्सेस होंगे वो कोप्लेनर हो या नो नॉन कोप्लेनर, ये ज़रूरी नहीं है। वो कोप्लेनर भी हो सकते हैं, कभी नॉन कोप्लेनर भी हो सकते हैं। तो ये पॉइंट हमें यहाँ पे ज़रूरी याद रखना होगा कॉन्करेंट फोर्सेस में कि जो फोर्सेस होंगे वो सारे इंटरसेक्ट करेंगे एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, और वो फोर्सेस जो हैं ज़रूरी नहीं है कि एक ही प्लान में सभी लाई करे या डिफरेंट प्लान्स में लाई करे। तो I hope students ये भी आपको समझ आया होगा। अभी हमने तीन फोर्सेस जो पढ़े, कोप्लेनर, नॉन कोप्लेनर और कॉन्करेंट फोर्सेस। तो आपको आहिस्ता आहिस्ता जब ये फोर्सेस आप बेसिक्स अच्छे से समझेंगे तो आगे जाके हम और इन पे वीडियोस बनाएंगे, रिजल्टेंट, रिजल्टेंट निकालने पे फोर्सेस पे हम और लेक्चर्स आपको देंगे। अभी हम आहिस्ता आहिस्ता आपके लेवल को, अ, बढ़ाएंगे। तो ये बेसिक्स में अभी हम इंजीनियरिंग mechanics की बात कर रहे हैं कि टाइप्स ऑफ फोर्स सिस्टम यहाँ पे आपको ज़रूरी है समझना, बहुत ज़रूरी। इसके बगैर आपको आगे जाके जो टॉपिक्स होंगे वो समझ नहीं आएंगे। तो इस तरीके से हमें ये पता चला कि कॉन्करेंट फोर्स जो है उनका एक कॉमन इंटरसेक्टिंग पॉइंट होगा जहाँ से वो फोर्सेस मीट करेंगे, तो उस उनको बोलते हैं कॉन्करेंट फोर्सेस। तो इसी तरीके से हम अभी और एक फोर्स की बात करते हैं, वो है कोलिनियर। कोलिनियर में भी जो है वो एक कोप्लेनर फोर्स होगा, जैसा कि आपको समझ आ रहा होगा। कोलिनियर फोर्स जो है वो कोप्लेनर फोर्स ओब्वियसली होगा, क्योंकि कोलिनियर जो है उनका जो लाइन ऑफ एक्शन होगा वो एक ही प्लेन में होगा, वो दो प्लेन में नहीं हो सकता। उनका लाइन ऑफ एक्शन एक प्लेन में होगा और एक लाइन में होगा। जब एक लाइन में होगा इसका मतलब ओब्वियसली एक प्लेन में ही होगा, तो इसका मतलब कोलिनियर फोर्स जो है वो कोप्लेनर फोर्स होगा। बट कोलिनियर फोर्स जो है उसके लाइन ऑफ एक्शन में जो भी फोर्स होगा वो एक ही लाइन ऑफ एक्शन में लाई करेगा। जैसे कि आपको यहाँ पे हम फिगर के थ्रू समझा रहे हैं, जो एक लाइन ऑफ एक्शन हमने ड्रॉ की एक्स एक्सिस में, तो उस पर हम शो कर रहे हैं अभी तीन फोर्सेस एफ वन, एफ टू और एफ थ्री, जो चाहे एक दूसरे के अपोजिट हो या लाइक फोर्सेस हो, एक ही, अ, डायरेक्शन में हो, वो मैटर नहीं करता, बट लाइन ऑफ एक्शन इनका जो है वो सबका एक जैसा है और सेम है। तो उन फोर्सेस को हम बताएंगे कोलिनियर कोप्लेनर फोर्सेस, क्योंकि ये एक टाइप है कोप्लेनर फोर्स का। आगे जा आगे जाके आपको जो आने वाले लेक्चर्स हैं उनमें और भी इससे ज़्यादा क्लियर होगा।
तो अभी आप इन पे अच्छे से फोकस कीजिए, होल्ड कीजिए। जो कि मैकेनिक्स हैं ये बहुत स्टूडेंट्स को काफ़ी डिफ़िकल्ट लगती है, तो इसलिए हमने बेसिक से स्टार्ट किया। आपको जो भी हमें अच्छा लगेगा टॉपिक आपके लिए हम वो आपको समझाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो बाकी तो आप पे डिपेंड करता है आप कितना फिर अपनी मेहनत दिखाते हैं। तो यहाँ पे जो है कोलिनियर फोर्स का जो लाइन ऑफ एक्शन होगा वो कॉमन होगा सभी फोर्सेस का। जब वो कॉमन होगा तो ऑब्वियसली ये तो कोप्लानर फोर्स ही हो सकता है, उसकी एग्जांपल ही हो सकती है, क्योंकि जो कि एक प्लेन में होगा। तो इस तरीके से हमें यहाँ पे कोलिनियर फोर्स भी अंडरस्टैंड हुआ होगा, I hope so. तो स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। जो कोलिनियर के बाद और भी बहुत सारे फोर्सेस हैं, शायद हम इस लेक्चर वीडियो में वो सारे ना पढ़े, लेकिन इसके बाद जो फोर्स हम और डिस्कस करेंगे वो पैरेलल फोर्सेस का होगा। पैरेलल फोर्सेस में क्या होता है, यहाँ पे जो है पैरेलल फोर्सेस, इसमें जो है सारे फोर्सेस एक दूसरे के पैरेलल होंगे, चाहे वो अपोजिट में होंगे या एक ही डायरेक्शन में होंगे, वो हम यहाँ पे वो यहाँ पे कंसिडर नहीं करना। हमें सिंपली पैरेलल फोर्सेस हमारे लिए वो सारे फोर्सेस होंगे जो पैरेलल होंगे। यहाँ पे हमने एक सिम एक बीम दिखाया आपको एक्स एक्सिस में, और यहाँ पे जो है इसके अपोजिट में कुछ फोर्सेस हम दिखाएंगे, और जो ऊपर से कोई वेट का फोर्स होगा वो भी हम यहाँ पे शो कर रहे हैं, जैसे कि एफ वन एफ टू जो डाउनवर्ड्स हैं और अपवर्ड्स में एफ फोर एफ फाइव है, और ये सारे फोर्सेस पैरेलल हैं, like and unlike parallel forces हम इनको बोल सकते हैं, बट ये सारे पैरेलल हैं। तो उन फोर्सेस को हम बताते हैं पैरेलल फोर्स सिस्टम। ये भी फोर्स सिस्टम में है, आगे जाके हमें इन पे भी बहुत सारे क्वेश्चंस करने होंगे, तो आपको ये ज़रूरी समझना है। तो यहाँ पे हमारा जो है फोर्स सिस्टम, अभी हमारे पास जो पांच फोर्स सिस्टम थे वो हमने यहाँ पे कंप्लीट किए। I hope आपको अच्छे से ये फोर्स सिस्टम सारे समझ आए होंगे अभी तक जो मैंने इस वीडियो में आपके लिए दिखाया और समझाने की कोशिश की। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो लेक्चर अच्छा लग रहा है स्टूडेंट्स, तो आगे जाके हमें सपोर्ट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्त बंधुओं को शेयर कीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए जिनके लिए ये वीडियो फ़ायदेमंद हो, और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को भी ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए। तो स्टूडेंट्स, हमारी जो अगले लेक्चर इसमें होंगे, चाहे किसी को मैकेनिक्स के रिलेटेड हो या बेसिक मैथमेटिक्स के या फिज़िक्स में भी, आने वाले टाइम में आपको सब यहाँ पे हमारे Gyaan Tv चैनल पे मिलेगा। Okay students, thank you, bye, good luck.